हर दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे यूरिक एसिड टेस्ट के बारे में हम जानेंगे की यूरिक एसिड क्या होता है इसका टेस्ट हमें कब कराना चाहिए और यूरिक एसिड के बढ़ जाने से क्या क्या प्रोब्लम हो सकती है आज इनी सब के बारे में आसान स देखे दोस्तो यूरिक एसिड टेस्ट से हम यह जान सकते हैं कि हमारे बलड यानि खून में यूरिक एसिड का एमांड कितना है और यूरिक एसिड एक वेस्ट माटेरियल होता है जो कि हमारे बोडी में प्यूरिंस के ब्रेकडाउन यानि तूटने से बनता है अब जान लेत में purines से बनता है तो यह purines क्या होते हैं तो आपको बता दू purines एक chemical compound होता है जो की हमारी body में nucleic acid के breakdown से बनता है यानि कि nucleic acid के तूटने से बनता है अगर आप DNA अश्ट्रक्चर पढ़े होंगे तो nucleic acid को समझ गए होंगे इसके अलावा कूछ ऐसे food होते हैं जिन में बोडी में प्यूरिन्स आ जाता है देन ये प्यूरिन्स हमारे लीबर में जाता है और एडनोसीन और गवानिन में तूट जाता है इसके बाद यह यूरिक एसीड में कनभर्ट हो जाता है देखिए यूरिक एसीड एक वेस्ट मटेरियल होता है जो कि हमारे बोडी के लिए ज पिरनी हमारी इसे urine यानि की पैसाब के जरिये body से बाहर निकाल देती है तो यह इसका पूरा पाथवे होता है तो इस तरह आप समझ सकते हैं कि uric acid कैसे बनता है और कैसे सरीर के बाहर निकाल दिया जाता है क्योंकि uric acid एक waste material होता है जो हमारे body के लिए जरूरी नहीं है अब देखिए यह uric acid हमारे body में दो condition में बढ़ सकता है पहला there is too much production of uric acid या तो हमारे body में यह ज़्यादा बन रहा हो या फिर दूसरी condition में यह हो सकता है कि the body is unable to get rid of excess uric acid या फिर हमारी body या kidney इसे हमारे सरीड से बाहर ना लिकान पा रही हो तो भी इसका level हमारे blood में बढ़ जाता है उमीद है दोस्तो इतना आप समझ गए होंगे uric acid के बारे में अब जान लेते हैं कि हमें uric acid का test कब-कब कराना चाहिए डॉक्टर हमें कभ यह test करवाने को कहते हैं तो पहला help diagnose gout यानि कि किसी को gout के problem होती है या फिर उसे गठिया होता है उसका diagnose करने के लिए उस गठिया को पता लगाने के लिए uric acid का test कराया जाता है दूसरी check for kidney stone या फिर उसके गुर्दे में पत्री होती है तो उसका पता लगाने के लिए भी uric acid का test कराया जाता है तिसरी check if medicine are working यानि कि दोस्तो अगर आप गठिया की दवा ले रहे हैं और वह दवा आपके body में सही से काम कर रहा है या नहीं इसको पता लगाने के लिए भी uric acid का test कराया जाता है चौधा check for uric acid level in patient on chemotherapy और radiation यानि कि दोस्तो ऐसे मरीज जिनको chemotherapy होने वाली होती है वैसे में भी uric acid का test कराया जाता है या chemotherapy treatment cancer के patient के लिए किया जाता है ये आप याद रखना ये सब कुछ condition है दोस्तो जिसमें uric acid का test कराया जाता है होप सो आप समझ गे होंगे और हाँ दोस्तो uric acid का test patient के blood द्वारा भी हो सकता है और patient के urine के द्वारा भी test किया जाता है ये आप ध्यान में रखेगा अब दोस्तो हमें ये भी जानना जरूरी है कि हमारे blood में urine acid की normal value आखिर कितना होता है अगर आपको पता होगी तो आप किसी का भी report देखकर जान सकते हैं कि किसी व्यक्ति को urine acid की problem है भी या नहीं तो चलिए देखते हैं तो देखिए male में इसकी normal value की बात के जाए तो वो है 3.4 से लेकर 7.0 microgram पर deal होता है वही female में इसकी value 2.4 से लेकर 6.0 microgram पर deal होती है और आपको ध्यान रहे कि या value हलका फुलका chain दिखा सकता है अलग-अलग lab की जाचों में इसलिए आपको tension नहीं लेना है कि किसी में कुछ तो किसी और में कुछ क्यों अब आप इसका skin sort ले लिजे और हाँ दोस्तों जैसा कि आप इस report को देख रहे हैं यहाँ पर uric acid का value दिखा रहा है कि पैसन में इतना uric acid है अब आप comment करके बताओ कि यह normal है यह बढ़ा हुआ है तो दोस्तों हम जान चुके हैं कि uric acid क्या होता है और इसका test कब कराई जाती है अब जान लेते हैं कि अगर यह uric acid हमारे सरीर से बाहर नहीं लिकन पाता है तब हमें क्या problem face करने को मिलती है क्या इसके symptom हमें दिखाई देते हैं तो देखिए जब यह uric acid हमारे blood में बढ़ जाता है तब यह crystal में convert हो जाता है और यह crystal हमारी bone के बीच में इकठा हो जाता है जिसके कारण उस जगह पर inflammation यानि की सूजन हो जाता है जिसके कारण हमें काफी ज़्यादा दर्द होने लगता है इसी condition को दोस्तो हम gout यानि की गठिया के नाम से जानते हैं और हाँ दोस्तो आपको ये भी जानना जरूरी है कि गठिया की पहचान क्या होती है या फिर यह हमारे body में किस हिस्स्य से होना सुरू होता है तो देखिए दोस्तो 90% चान्स होते हैं कि यह हमारे पैर के अंगूठे से अस्टार्ट होता है और इसके अलावा हमारे body के अन्ड पाट से भी सुरू हो सकता है जैसा कि आप ये सब देख सकते हैं और समझ सकते हैं यहाँ पर मैं आपको कुछ picture भी दिखा रहा हूँ जिससे आप इस गाउट की पहचान भी कर सकते हैं जैसा कि आप इस picture को देख कर समझ सकते हैं कि इसके big toy में गाउट यानि की गठिया हो चुका है जिसके कारण inflammation देखने को मिल रही है और इसके उंगलियों में भी गठिया हो गया है जैसा कि आप देख सकते हैं और हाँ दोस्तों अगर किसी का uric acid बढ़ गया है तो उसे control भी किया जा सकता है इसके लिए काफी natural treatment मौजूद है बट हम लोग मोटा मोटी समझ लेते हैं कि इसे control कैसे कर सकते हैं यानि कि आपका आगे ना बढ़ है तो number one adjust diet यानि कि आपको ऐसी भोजन खानी है जिसमें purine की मातरा ना हो तो purine किस में पाय जाते हैं और किस में नहीं ये सब चीज़े आपको net पर easily मिल जाएगी नमबर दो limit alcohol यदि आप alcohol पीते हैं दारू पीते हैं तो आपको alcohol बंद कर देना चाहिए क्योंकि alcohol हमारे body को dehydrate कर देता है जिसके करण गौट की समसिया बढ़ने के chance बढ़ जाते हैं नमबर थ्री keep your body hydrated यानि कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए क्योंकि आप जितना पानी पीएंगे आपके blood में yuric acid जमा होने के chance उतना ही कम हो जाएंगे तो ये कुछ tips हैं दोस्तो जो आपको ध्यान में रखनी होती है इसके आगे का treatment आपके gout के condition के अनुसार doctor दवा चलाते हैं इसलिए गठिया हो जाने पर आप तुरंद अपने doctor से मिले पर मैं कुछ medicine के बारे में बदा देता हूँ ताकि आपको idea रहे की गठिया होने पर कौन-कौन सी medicine चलाई जाती है पहला जो दवा है उसका नाम है फेबु अस्टेट 40 जिसका composition फेबुक्सो अस्टेट होता है या दवा दोस्तों हमारे body में यूरिक एसिट के formation यानि की यूरिक एसिट को बनने से रोकता है ताकि यूरिक एसिट की मातरा और ज्यादा हमारे body में न बन पाए इसको एक tablet पर प्रडे लेना होता है और हाँ दोस्तों अगर फेबु अस्टेट टाबलेट खाने पर भी यूरिक एसिट ब्लोक नहीं होता है तो इस टाबलेट को रोक कर इसकी जगा एलो प्यूरिनोल टाबलेट देते हैं इसका भी वही काम होता है यूरिक एसिट के formation को रोकने का जो की जाइली के नाम से आपको मार्कित में मिल जाती है इसको दो से तिन टाबलेट दिन भर में दिया जाता है नेक्स्ट जो टाबलेट है दोस्तों वह है बैंसिट टाबलेट जिसका composition pro-bैंसिट टाबलेट होता है इसका उपियोग दोस्तों हमारे बोडी से extra uric acid को remove करने के काम में लिया जाता है जिसको एक टाबलेट दिन में एक बार दिया जाता है नेक्स्ट जो टाबलेट है वो है colcine 0.5 जिसका composition colchicine होता है इसका use तब करते हैं जब uric acid के कारण जोडों में pain हो रहा हो उस जगह पर inflammation यानि की सूजन आ गई हो तब इस टाबलेट का उपियोग क किया जाता है इसकी dose की बात करें तो एक से दो टाबलेट पर डे पैसंट को लेना होता है ये सब के अलावा दोस्तों दर्द में राहत के लिए कुछ pain killer भी use किया जाता है जैसे iboprofen दोस्तों मैं काफी सरल तरीके से आपको gout से related, uric acid से related doubt इस वीडियो में क्लियर करने की क पोसिस किया हूँ, उमीद है आपको यह जनकारी पसंद आई हो, मिलते हैं अब आपसे next वीडियो में